नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका DLSA के प्रोग्राम में, जिसका नाम है कानून की पाट्शला। और मैं हूँ आपका अपना कानून सेंग। आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे कि कौन-कौन Free Legal Aid Service को प्राप्त कर सकता है। भारत में Free Legal Aid Service के लक्ष को प्राप्त करने के लिए संसद में Legal Service Authority Act को लागू कराया गया। जिसकी वज़ा से हम आज नयाय सब के लिए की मुहीम को इतना आगे ले पहुचे हैं। समझते हैं कैसे। राश्ट्रिय स्थर पर मदद करने के लिए है National Legal Services Authority। सभी राज्य में निशुल्क Services का मुहीया कराती है State Legal Service Authority। जैसे दिल्ली राज्य में है Delhi State Legal Services Authority। मुफ्त कानूनी सहायता को दिल्ली में स्थित 11 जिलों से हासिल किया जा सकता है। जिसमें से एक है North West District Legal Services Authority। तो आईए जानते हैं कौन-कौन इस Free Legal Aid Service को प्राप्त कर सकता है। महिलाए उरुष लेकिन साला ना आये 3 लाग से कम। सभी बच्चे, Senior Citizen साला ना आये 4 लाग से कम। Transgender साला ना आये 4 लाग से कम। Disabled, Schedule Car, Schedule Tribes, Disaster Victim, Infected & Affected with HIV-AIDS, Accused in Custody, Workmen & Labor Delhi Victim Compensation Scheme Beneficiaries, Motor Accident in Claim Claimants, Victims of Human Trafficking & Beggar आशा करता हूँ हमारी इस मुहीम को आप जरूरत मंद लोगों तक जरूर पहुचाएंगे। इस तरह के और पोस्त सुनने के लिए फॉलो करते रहे हमारे सोचल मीडिया हैंडल्स को। धन्यवाद। झाल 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 हुआत झाल